Hello friends, welcome to the YouTube channel, All Asian 4 आज हम बत करने वाले hearing and listening के difference के बारे में देखिए hearing and listening दोनों का मतलब होता है सुनना जानक केगा hearing ठीक है, all listening दोनों का मतलब होता है सुनना देखिए hearing जो होता है, accidental होता है involuntary होता है और effort less होता है, यानि के बतलब यह है hearing का मतलब होता है सुनना, आवाज जो है, यानि की sound हमारे कानों में जा रही है और हम उसको ध्यान दे रहे हैं की नहीं ध्यान दे रहे हैं उस पे कोई फरक नहीं पड़ता है जो हमारे मतलब की बात कही जा रही है मतलब की हमारे sound जा रही है की नहीं जा रही है उससे कोई फरक नहीं पड़ता है मतलब आगर कोई भी sound आती है और कोई भी कोई कुछ कहता है और हम सुन लेते हैं तो वो hearing के पार्ट में जाता है जबकि listening में क्या होता है कि यह focus होता है यानि कि हम जहां से उसको सुनते हैं समझते हैं और वो हमारे जो बात हम सुनते हैं समझते हैं वो हमारे मतलब की हूँ नहीं चाहिए ठीक है voluntary intention intention मतलब कि हम किसी बात को सुनते हैं तो हमारा उसमें एक intention चुपा होता है कि हम किसलिए हम इस बात को सुन रही है और लिसनिंग में किया होता है कि हम फोकास होते है यानि कहने कमत ellikки talking यह हम जानते है कि हम यह बात सुनेगे तो इसमें मेरा कही ना कही profit होगा छोपा होगा निस्ंग में हम जो है हम自助imon हम अपर नॉलेज को पढ़ाने के लिए या किसी बात को एडमायर करने के लिए बात सुनते हैं में क्या होता इक की जानकी फिजिकल लिस्पॉंस होता है जो some waves के दौरा understand की जाती है widrike Is a hearing में क्या है कि आप को झिद मिस्सनिंग जुरुएग जरुवत नहीं होती है जो sound आपके फ्की एर में पहुंच रही है यानरे की कानों करना है एटेंशन रहना है और लोगों को ध्रां से सुनना है gdzie क्या होता कि आपकी जो mind होता focus होता अटेंशन होता यानि कि जहां पर आपका दिमाग जो है कुछ वातों को admire करने के लिए परफर्स के तयार होता है selective perception पडर्शिप्शन? आप इंट्राइंचेंट रहता है क्योंकि आप कुछ चीजहों को बातों को चुनना मात चाहिए फोडू अची नियुकर आप इस इनियुक्त पर करेग्स तो